हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका ABHI CLASSES में। और मैं फिर से आप सबों के लिए, जो बच्चे class-10th में पढ़ते हैं उनके लिए ज्योग्राफी का क्लास लेकर आया हूं। और मैं आपको पहले ही बोल चुका हूं, पहले ही क्लास में, चूँकि यह तीसरा क्लास है Chapter-1 के लिए, तो पहले क्लास में हम आपको बोल चुके थे कि मैं आपको एसएसटी का सिलेबस कंप्लीट करूंगा। तो आप जुड़िए हमसे और अपना एसएसटी का सिलेबस जल्द से जल्द कंप्लीट करवाइए। तो ये तीसरा क्लास है Chapter-1 का। और कौन सा बुक पढ़ा रहे हैं, यहाँ पर आप बुक देख सकते हैं, ये वाला बुक है जिनका नाम है समकालीन भारत भाग 2। अगर आपके बोर्ड में ये बुक चलती है तो ये पूरा जो वीडियो है आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो एक बार मैं फिर से आपको जो बुक है वो ओपन करके दिखा देता हूँ। अगर मैं आपको बुक दिखाऊँ तो कुछ ये बुक है, ओके। तो अगर आपके पास ये वाला बुक है, देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये बुक दिखता है। संसाधन एवं विकास चैप्टर का नाम है। पार्ट 1 हम लोग पढ़ चुके हैं और पार्ट 1 में मैंने आपको ये सारी चीज़ें बताया था, जिसमें उत्पत्ति के आधार पर, समाप्तता के आधार पर, स्वामित्व के आधार पर, विकास के स्तर पर संसाधन क्या होते हैं, नहीं होते हैं। और फिर पार्ट 2 में इनको हम लोग पूरे डिटेल में पढ़े थे और यही सारी चीज़ें बुक में लिखा हुआ है। तो बुक आप पहचान गए होंगे कौन सा बुक है, नहीं है। और <clears throat> आज का जो टॉपिक है वह है संसाधन एवं यह संसाधन का विकास पढ़ना है। तो ये टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूँ, तो उम्मीद है आप बुक पहचान गए होंगे। और अगर आपके बोर्ड में भी यही बुक चल रहा है तो आपके लिए ये पूरा वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और आप समझिए कि इस चैप्टर में कि संसाधन का विकास कैसे होगा। तीसरा क्लास है आपका, 2 क्लास हम लोग कर चुके हैं और अगर ये तीसरा क्लास है तो वीडियो नंबर भी पार्ट 3 होगा। क्या-क्या चीज़ें सीख चुके हैं, संसाधन की परिभाषा, संसाधन का वर्गीकरण, संसाधन का प्रकार, और आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं संसाधन का विकास। कई सारे और टॉपिक्स बचे हुए हैं इस चैप्टर में, ऐसे ही छोटे-छोटे वीडियोस के माध्यम से मैं आपको पूरा पढ़ा दूंगा। तो प्लीज़ आप सारे वीडियोस को देखिएगा। और अगर आप बाद में देख रहे हैं, चूँकि मैं ये पूरा वीडियो जो है अप्रैल से शुरू कर रहा हूँ अपलोड करने का, अभी अप्रैल चल रहा है, और अगर आप हो सकता है किसी कारणवश बाद में देख रहे हैं तो आप पूरा जो है डिस्क्रिप्शन में पड़े हुए लिंक से आप पूरा देख सकते हैं, या फिर वीडियो के लास्ट में आपको पूरा प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उस प्लेलिस्ट से आप इसे पूरा का पूरा जरूर देख लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले संसाधन का विकास। देखिए एक एक करके पढ़ाना क्यों जरूरी है, क्योंकि एक एक टॉपिक का कई सारा सब टॉपिक है। जैसे इस टॉपिक का नाम है संसाधन एवं विकास, इसमें आपको चार बहुत ही मेजर चीज़ें पढ़ना है। सबसे पहले कि संसाधन का अंधाधुंध उपयोग हो रहा है, इसके का क्या परिणाम निकले। दूसरा कि इस परिणाम में सतत पोषणीयता क्या है, सतत पोषणीय विकास क्या होता है। रियो डी जेनेरो पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, इसका क्या अर्थ है। और अगला एजेंडा 21, पूरे बुक के लिहाज से ये एक इम्पोर्टेंट, पूरा चैप्टर के जो लिहाज से देखा जाए तो ये एक इम्पोर्टेंट जो है पार्ट हो जाता है। 3rd class बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्यों? क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो आपको ज़रूर सीखना है अभी के लिए और आने वाले समय के लिए भी है।
तो सबसे पहले तो पहला पॉइंट समझिए, ये पहला पॉइंट हम लोग सीखेंगे, अंधाधुन उपयोग क्या होता है। देखिए, जब पहली बार लोगों ने संसाधन को देखा, जब तब संसाधन लगा कि जो भी चीज़ें हमें संसाधन में मिल रहा है ये सभी प्रकृति की देन है। प्रकृति का मतलब भगवान, लोग लोग समझने लगे और ख़ास करके जो मानव है उनको ऐसा लगा, वो ऐसा सोचते थे कि जो भी चीज़ें हमें मिल रहा है वह सभी हमें भगवान दे रहे हैं और भगवान के दिए हुए संसाधन पर हम बेरहमी से उपयोग करना शुरू कर दिए और आज हमने पूरे संसार को इस तरफ से इस तरह से परिवर्तित कर दिया, यानी पूरे संसार को बदल के रख दिए, पूरी तरह से तबाह हो गया दुनिया और कई तरह के नए नए समस्याएं दुनिया में आ गई। अब इससे क्या क्या चीज़ हुआ पहले आप समझिए। अंधाधुन का मतलब क्या होता है? अंधाधुन का मतलब होता है कि बिना सोचे समझे संसाधन का प्रयोग करना, उसे बर्बाद करना, उसका असीमित प्रयोग करना, जहाँ तक सीमित है उससे भी पार कर देना, इस तरह से प्रयोग करना अंधाधुन प्रयोग कहलाता है। तो दुनिया में दो चीज़ें हुआ, एक ऐसा समाज हो गया जिनके पास संसाधन बहुत कम मिलने लगे, उनको जो चीज़ अति आवश्यक था वह संसाधन भी नहीं मिलने लगा। अति आवश्यक क्या होता है? जैसे जिंदा रहने के लिए आपको जल चाहिए और हवा चाहिए और भोजन चाहिए, ये तीन चीज़ें भी लोगों को नहीं मिलने लगा, ये हो गए गरीब। ऐसे लोग हो गए गरीब, या हम इसे कहते हैं संसाधन विहीन, संसाधन विहीन लोग बन गए। और एक ऐसे व्यक्ति हो गया जो धन और कई ऐसे वस्तु के लालच के चलते वह उन्होंने संसाधन पर ज़्यादा कब्जा कर लिया और ये हो गए संसाधन संपन्न, संसाधन संपन्न। तो आप देख सकते हैं फोटो से कि एक तरफ जहां पानी की बिल्कुल कमी है, लोगों के पास पानी बिल्कुल भी नहीं है और लोग धरती फट रहा है, खेती करने योग्य पानी नहीं है, वहीं पानियों से गाड़ी धोया जा रहा है। तो ये चीज़ क्या हो रहा है कि कुछ लोगों के हाथ में ही संसाधन आया और बहुत अधिक लोगों के पास संसाधन नहीं आ पाया। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि ये वो इमेज दर्शाता है कि किस प्रकार से एक ऐसा समाज है जिसको भोजन नहीं मिल पा रहा है, जो भोजन के लिए किल्ल कर रहे हैं, किल्लत आ रहा है और समाज पूरी तरह से कमज़ोर होता जा रहा है और समाज के बच्चे भी पूरी तरह से जो है इन ये एक एक अगली पीढ़ी पूरी परेशान हो रहा है। जबकि एक और समाज में एक ऐसा समाज है जहाँ भोजन की पूरी बर्बादी हो रही है, लोग प्लेटों में भोजन लेते हैं, जितना मन होता है उतना खाते हैं और बाकी भोजन को पूरी तरह से बर्बाद कर देते हैं, फेंक देते हैं, उनको जरा सा भी दया नहीं आती है। तो ये सारा क्या दिखा रहा है? ये सारी चीज़ दिखा रहा है कि एक व्यक्ति ऐसा है जिसे समाज में भोजन नहीं मिल रहा और एक ऐसा है जो समाज में भोजन मिल रहा है तो उसे बर्बाद कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें, और यहाँ तक कि हम लोग भोजन तो कर रहे हैं और साथ ही साथ हम लोग प्लास्टिक वेस्ट जो सबसे ज़्यादा खतरनाक होता जा रहा है उसको हम लोग क्या कर रहे हैं, जनरेट कर रहे हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, पहले भोजन के लिए हम लोग पत्तल का प्रयोग करते थे और इस पत्तल का मतलब क्या होता था? पत्तल का मतलब होता था पत्तों से बना हुआ, पत्तों से बना हुआ। और ये पत्ता से बना हुआ क्या होता था? बायोडिग्रेडेबल, यानी कि जैसे ही उसको फेंकते थे वो सड़ जाता था, गल जाता था। लेकिन आज हम पत्तल तो वही रह गया लेकिन अर्थ बदल गया और अब वो पत्तल हो गया प्लास्टिक का, जो समाज में जो जहाँ कहीं भी फेंक फेंकते हैं पर्यावरण में वहाँ तो सड़ता ही नहीं है, बल्कि आसपास में फैल करके हर जगह को प्रदूषित करता है। तो ये सारी चीज़ें जो है हमारे पर्यावरण को ख़राब कर रहा है, हमारे समाज को ख़राब कर रहा है, हमारी पृथ्वी को ख़राब कर रहा है और पृथ्वी में बहुत ज़्यादा तापमान बढ़ता जा रहा है। आप देख सकते हैं हमने कई सारी फैक्ट्रियों को लगाया, यानी कि ये जो उद्योग है यह भी हमारे समाज को पूरी तरह से बर्बाद कर रहा है। उद्योगों ने हमारे समाज को कुछ इस तरह से कर दिया, हमारी पृथ्वी को ऐसा कर दिया कि पृथ्वी का तापमान बढ़ता जा रहा है और बढ़ता जा रहा है और पृथ्वी पर जहाँ कहीं भी बर्फ़ है वो पिघल रहे हैं और बर्फ़ पिघल करके क्या बन रहे हैं, समुद्र बन रहे हैं। और एक बार बर्फ़ जब पिघल जाएगा तो वो खारा पानी बन जाएगा और सारा मीठा पानी हमारा बर्बाद हो जाएगा। ये सारा चीज़ किस लिए हुआ? क्योंकि हमें और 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 चाहिए, हम और की लालसा रखते हैं। और एक ऐसा व्यक्ति है जिसको लगता है कि जितना ज़्यादा हम बनाएंगे उतना ज़्यादा फायदा होगा। कुछ अमीर लोग ये सोच रखते हैं कि जितना ज़्यादा उत्पादन करेंगे हमें उतना फ़ायदा होगा, और इस फ़ायदे के चलते कुछ लोग के हाथ में संसाधन आ गया और कुछ लोगों के पास नहीं आ पाया। और इन सबसे जो सबसे महत्वपूर्ण जो नुकसान हुआ है वह हुआ है ओजोन का। ओजोन का फार्मूला ए थ्री होता है, और माफ़ कीजिएगा ओ थ्री, ओ थ्री याद रखना है। ओ टू से ऑक्सीजन होता है और ओ थ्री से होता है ओजोन। इसमें तीन बार ऑक्सीजन लेने के बाद ओजोन बनता है और ओजोन परत में क्या हो रहा है, छेद हो रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ओजोन परत में छेद हो रहा है और ओजोन परत में छेद से क्या होगा, ये कैसे हो रहा है, ये फैक्ट्रियों से निकलने वाले धुएं से हो रहा है और भी गाड़ियों से निकलने वाले धुएं से हो रहा है। हम जो घर में फ्रीज एसी यूज कर रहे हैं उनसे निकलने वाले जहरीली गैसों से हो रहा है। Chlorofluorocarbon, carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur, ये सारे वो गैस हैं जो हमारे पर्यावरण में मौजूद ओजोन को खराब कर रहा है, हमारी पृथ्वी के तापमान को बढ़ा रहा है। और ओजोन क्या करता है, ओजोन सूर्य की किरणों से आने वाली हरी हानिकारक किरणों से हमारी पृथ्वी की रक्षा करता है। जैसे ही सूरज की किरण आती है ओजोन से टकराती है और वो वापस चली जाती है। और अगर ओजोन में छेद हो गया तो वो किरण वापस नहीं जा करके अंदर चली आएगी, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं और जैसा कि वीडियो में आपको दिख रहा है। और जहां ये ओजोन की किरणें पड़ेगी वहां पर पूरी तरह से तापमान बढ़ जाएगा और साथ ही साथ वहां पर मौजूद बर्फ़ पिघलने लगेगा और साथ ही साथ जो मानव है उसमें कई तरह के नए नई बीमारियों का जन्म होगा, जिसमें से एक सबसे महत्वपूर्ण है त्वचा कैंसर, जिसको हम लोग स्किन कैंसर के नाम से भी जानते हैं। क्या हुआ, इतना सारा जो इमेज आप देखे, इतनी सारी जो बातें आप सीखे, इन सब का क्या परिणाम हुआ? कुछ तो परिणाम निकला होगा। तो इसके परिणाम स्वरूप यानी फलस्वरूप निम्नलिखित मुख्य समस्याएं पैदा हो गई और वो समस्याएं आपको परीक्षा में लिखना है। तो केवल फोटो तो आपको परीक्षा में बनाना नहीं, आपको लिखना है। तो मैं आपके लिए लिख रहा हूँ और यही चीज़ आपको कॉपी में लिखना है। आप इसे उतारिए। बार बार जो है आपको जैसे ही जो मेन टॉपिक आता है और जो चीज़ आपको लिखा हुआ मिलता है उसे कॉपी में उतार लीजिए।
तो पहली जो समस्या उत्पन्न हुई, कुछ व्यक्तियों के लालचवश संसाधनों का ह्रास होने लगा, यानी कुछ व्यक्तियों ने इतना ज़्यादा लालच कर दिया कि जिसके चलते संसाधन का होने लगा ह्रास। ह्रास का मतलब खत्म होने लगा, पूरी तरह से बर्बाद होने लगा। संसाधन समाज के कुछ ही लोगों के हाथ में आ गए, यानी जो अमीर आदमी थे, जो ज़्यादा शक्तिशाली थे, उन लोगों के पास संसाधन आ गया। जो समाज में गरीब तबके के लोग थे, जो कमज़ोर थे, उनके पास संसाधन नहीं आ पाया। आप एक फिल्म देखे होंगे के जी एफ, और के जी एफ की फिल्म में दिखाया जाता है कि जो सोना है वो उन लोगों के पास आया जो अमीर थे, ताकतवर थे, शक्तिशाली थे, जो राजनीति में जिसका हस्तक्षेप था उनके हाथ में आ गया था, और बाकी गरीब लोग वहाँ पर क्या कर रहे थे, काम कर रहे थे। हालांकि आप बाद में देखें कि उनके हाथ में भी आया जो हीरो था, लेकिन हीरो भी उसी तरह से उभर उभर कर आया, और आने वाले फिल्मों में भी आपको यही दिखाया जाएगा के जी एफ थ्री में कि किस प्रकार से वो एक ताकतवर मनुष्य बन के उभरा। क्यों? क्योंकि उनके पास संसाधन आ गया था। तो लोग संसाधन चाहता है, चाहे उससे किसी का शोषण हो, कोई वो समझता नहीं है। लोग लालच चाहता है, <clears throat> एक तरह से लालची हो जाता है। इससे क्या होता है, इससे समाज दो हिस्सों में बढ़ जाता है। एक ऐसा व्यक्ति होता है जो संसाधन संपन्न होता है, यानी जिनके पास संसाधन होता है, और दूसरा होता है संसाधनहीन, अर्थात या तो अमीर बन जाता है या तो गरीब बन जाता है। मेरे ख्याल से आपको ये दूसरा पॉइंट भी समझ में आ गया होगा। तीसरा पॉइंट, संसाधनों के संसाधनों का अंधाधुंध शोषण हो रहा है। अंधाधुंध शोषण का मतलब बिना सोचे समझे हम बहुत से बहुत प्रयोग कर रहे हैं, लगातार हम जंगलों को काट रहे हैं, पहाड़ों को काट रहे हैं, और धरती के अंदर जो खनिज है उसे निकाल रहे हैं, धरती के अंदर जो जल है उसे हम निकाल रहे हैं, और पूरी दुनिया में जंगल को काट के प्रदूषण फैला रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है, इससे वैश्विक पारिस्थितिक संकट पैदा हो रहा है। यानी कोई अकेला कर रहा है, मान लेते हैं कि अमेरिका देश ये सारा चीज़ कर रहा है, रूस वाला देश ये सब चीज़ कर रहा है, क्यों? क्योंकि वो लोग अमीर देश है। जापान देश कर रहा है, क्यों? क्योंकि वो सब विकसित देश है। लेकिन इसका परिणाम पूरी दुनिया वाले को भुगतना पड़ रहा है, यानी ये वैश्विक परिस्थिति हो गया, यानी कुछ लोग इसका फायदा उठा रहे हैं और परिणाम हम लोग को भुगतना पड़ रहा है। ये जो है संकट पैदा हो गया है, जैसे कि भूमंडलीय तापन, यानी पूरी दुनिया का तापमान बढ़ रहा है, ओजोन परत अवक्षय, ओजोन परत में छेद हो रहा है, पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है, भूमि खराब हो रही है, भूमि का निम्नीकरण हो रहा है, क्योंकि हम उसमें खेती कर रहे हैं बार बार, जनसंख्या बढ़ रहा है और इतनी सारी जनसंख्या को भोजन देने के लिए हम नए नए जो कृषि है उसका तरीका अपना रहे हैं, जिससे भूमि खराब हो रहा है। अगला जो सबसे खराब चीज आया है वो मानव की गुणवत्ता और वैश्विक शांति के लिए समाज में संसाधनों का न्याय संगत बंटवारा आवश्यक हो गया है। यानी अगर हमें मानव जीवन गुणवत्ता बनाए रखना है, यानी मानव को धरती पर जिंदा रखना है और पूरी दुनिया में शांति बना करके रखना है, तो हमें संसाधनों का न्याय संगत बंटवारा करना होगा, यानी सभी लोगों को बराबर बराबर संसाधन देना होगा। ऐसा नहीं है कि आप आपको भोजन मिल रहा है तो आप बर्बाद कर रहे हैं और जिसको नहीं मिल रहा है वो पछता रहे हैं। ऐसा नहीं कि आपके पास जल है तो आप उस जल का दुरुपयोग करेंगे और जिसके पास नहीं है वो बेचारे परेशान हो रहे हैं। ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना है, हमें न्याय संगत बंटवारा करना है, यानी सबको बराबर बराबर बांटना है।
देखिए, वैज्ञानिकों ने एक भविष्यवाणी की, क्या किया वैज्ञानिकों ने? भविष्यवाणी किया कि अगर आने वाले समय में कभी भी युद्ध होगा, युद्ध, बड़ा सा युद्ध, तो वह युद्ध होगा जल के लिए। यह भविष्यवाणी वैज्ञानिक कर चुके हैं। क्यों? क्योंकि जल की कमी होती जा रही है, जल प्रदूषित होता जा रहा है और हम एक दूसरे को बिल्कुल भी कह सकते हैं बांटने के विषय में नहीं सोच रहे हैं। हम बेधड़ल्ले से धरती के अंदर से जल निकाल रहे हैं और धरती के अंदर से निकला हुआ जल बिल्कुल बेकार हो रहा है, मतलब कि बाहर निकल के प्रदूषित हो जा रहा है, फिर वो अंदर जा नहीं रहा है क्योंकि हम पक्का कर दिए हैं, सड़क पक्की, मकान पक्की, जो आंगन है उसको भी पक्का कर दिए क्योंकि हमें कीचड़ पसंद नहीं है। और पक्का होने से क्या होता है, जो जल है वो धरती के अंदर नहीं जाता है। ये पक्का का सबसे बड़ा खराबी है। आप नाली में जाता है, नाली भी पक्की है और ये पानी सीधे बहते हुए नदी में चला जाता है, नदी से फिर समुद्र में चला जाता है। तो हमें कई अन्य तरीके अपनाना पड़ेगा जिससे हमको जल बचाना पड़ेगा। तो आपको समझ में आ गया होगा कि इन सब से क्या परिणाम निकले और हमें इसे क्यों बचाना जरूरी है, संसाधनों का विकास किस प्रकार से करना होगा। संसाधन का विकास तो करना है, लेकिन हमें तरीका बदलना पड़ेगा संसाधन के विकास करने का। आप इसे लिख लिए कॉपी में, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो संसाधन विकास के लिए जो तरीका अपनाया जाएगा उसे हम बोलते हैं सतत पोषणीय विकास। अब ये सतत पोषणीय विकास क्या है? यानी कि विकास हमें करना है, यानी विकास के लिए संसाधनों का एक ऐसा विवेकपूर्ण प्रयोग ताकि केवल वर्तमान पीढ़ी, यानी कि केवल हमें नहीं बल्कि यानी आपूर्ति भावी, भावी का मतलब होता है आने वाली पीढ़ियों की आवश्यकता भी पूरी होते रहे, इसे हम सतत पोषणीय विकास कहते हैं या सतत पोषणीय विकास कहलाता है। अब हम आपको एक उदाहरण देंगे, आप तुरंत समझ जाइएगा। आप नदी देखे हैं? मैंने कुछ इस तरह से नदी देखा है, मेरे पिताजी ने, मेरे दादाजी ने ऐसा स्वच्छ नदी देखा है और अब जो बच्चे दुनिया में आएंगे वो कुछ इस प्रकार से नदी देखेंगे। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया, ये नदी का नज़ारा पहले का है और ये नदी का नज़ारा अब का है। तो अब हम क्या कर रहे हैं कि हमने वर्तमान, अभी जो जिंदा हम लोग जिन पीढ़ी है उसने तो नदी देख लिया, साफ सुथरा स्वच्छ, हमने अच्छा पानी पिया, अच्छे से रहे, हमने अच्छा प्रकृति को देखा, अच्छी सांसों सांस लिया, अच्छी हवा में हमने बहुत अच्छी चीज़ें किया। यानी संसाधनों का प्रयोग हमने इस तरह किया कि सिर्फ हमारी ज़रूरत को पूरी हो रहा है, लेकिन हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। हमें वर्तमान पीढ़ी का यानी हम अपनी आवश्यकता आवश्यकता की पूर्ति तो करेंगे, साथ ही साथ हम क्या करेंगे, भावी, भावी का मतलब जो दुनिया में आने वाले बच्चे हैं, जो आने वाली पीढ़ियां हैं, उनकी आवश्यकता भी पूरी हो, उनको भी ये सारा संसाधन मिले, इसे ही हम सतत कहते हैं। सतत का मतलब वैसा जो लगातार चले, ये नहीं कि आपने वैसा संसाधन का प्रयोग किया और अब दुनिया वालों के लिए ऐसा छोड़ के जा रहे हैं, क्योंकि अगर इसे गंदा किया तो उसने नहीं किया जो बच्चे आ रहे हैं, हमने किया है। साथ ही साथ आप कल्पना कीजिए कि दुनिया में जितना कोयला है हम उसे अगर ख़त्म कर दे तो आने वाले जो पीढ़ी है, आने वाले जो बच्चे हैं, उनको बिजली कहाँ से मिलेगा? अगर हम सारा पेट्रोल ख़त्म कर दे तो वो एक दूसरे जगह से दूसरी जगह कैसे जाएंगे? तो हमें संसाधन का सीमित प्रयोग करना होगा, कुछ ऐसे उपाय करने होंगे जिससे कि संसाधनों का सीमित प्रयोग हो।
अब इसके लिए क्या किया गया, इसके लिए एक सम्मेलन किया गया जो है ब्राजील में। अब आपको ब्राजील शहर घुमाते हैं ताकि आपको ये चीज़ समझ में आए। तो सबसे पहले ये देखिए, ये है ब्राजील देश, ब्राजील देश है और ब्राजील देश में एक जगह है, एक शहर है जिस शहर का नाम है रियो डी जेनेरो। मैं हिंदी में लिख देता हूँ ताकि आपको समझ सके, रियो डी जेनेरो। तो ये पूरा ब्राजील देश है और ब्राजील देश में ही आप याद रखिएगा अमेजोन नदी है, अमेजोन नदी और दूसरा जो अमेजोन जंगल। कभी ना कभी आप यूट्यूब वीडियो में ज़रूर देखे होंगे कि दुनिया की सबसे बड़ी नदी और दुनिया का सबसे बड़ा जंगल जो अमेजोन जंगल है, जिसे पूरी दुनिया का फेफड़ा कहते हैं, वो दोनों ही दोनों ब्राजील देश में, न केवल ब्राजील में बल्कि इन सभी देशों में थोड़ा-थोड़ा फैला हुआ है। ओके, तो यहाँ पर एक सम्मेलन होता है। यहाँ पर ब्राजील देश का एक शहर है और इस शहर का नाम है रियो डी जेनेरो, जैसा कि आपको यहाँ पर नक्शा में दिख रहा है। यहाँ पर रियो डी जेनेरो है और रियो डी जेनेरो में ये है मूर्ति। एक समय में ये दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति हुआ करती थी। आपको कमेंट करना है कि ये जो मूर्ति दिख रहा है इस मूर्ति का क्या नाम है। ओके, तो रियो डी जेनेरो में एक सम्मेलन होता है जिसमें दुनिया के, दुनिया भर के 100, कम नहीं बल्कि 100 प्रतिनिधि यहाँ पर जाते हैं। 100 प्रतिनिधि का मतलब क्या हुआ, यानी 100 देश के लोग यहाँ पर जाते हैं। अब लोग नहीं बल्कि देश के प्रधानमंत्री या अन्य कई लोग जाते हैं जो मुख्य अतिथि होते हैं, वो यहाँ पर जाते हैं। और ये डेट कब है, उन्नीस सौ बिरानवे का समय है। और इन सबनों, इन, इन सबों ने मिलकर के एक प्रण लिया कि हम क्या करेंगे, सतत पोषणीय विकास को बढ़ावा देंगे और संसाधनों का विवेकपूर्ण प्रयोग करेंगे और संसाधनों को बिल्कुल बर्बाद नहीं करेंगे। अब इस सम्मेलन में जो जो चीज़ें बात हुआ, आइए उसे हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं। हमारी किताब में क्या लिखा है सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ। देखिए, सबसे पहले तो परीक्षा में पूछा जाएगा कि ये जो रियो डी जेनेरो सम्मेलन है इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं पृथ्वी सम्मेलन। तो परीक्षा में अगर आपसे पूछा जाएगा कि यह जो पृथ्वी सम्मेलन है यह कहाँ हुआ था, तो आपका जवाब आएगा पृथ्वी सम्मेलन हुआ था रियो डी जेनेरो। अगर आपसे पूछेगा देश कौन सा है, तो इस देश का नाम लिखना है ब्राजील। ये ब्राजील देश में हुआ था। तो दो चीज तो पता चल गया, रियो डी जेनेरो क्या है, रियो डी जेनेरो है शहर और ब्राजील क्या है, ब्राजील देश है। जैसे कि दिल्ली, दिल्ली क्या है, दिल्ली शहर है और ये दिल्ली शहर कहाँ है, ये दिल्ली शहर है अपना प्यारा भारत में। ओके, तो आपको समझ में आ गया होगा कि दिल्ली शहर है और भारत क्या है, देश है। उसी प्रकार से रियो डी जेनेरो शहर है और ब्राजील क्या है, देश है। और यहाँ पर जो सम्मेलन हुआ उस सम्मेलन को पूरा नाम कहते हैं रियो डी जेनेरो पृथ्वी सम्मेलन, या तो हम शॉर्टकट में इसे पृथ्वी सम्मेलन कहते हैं। दूसरा जो चीज़ आपसे पूछा जाएगा तारीख, तो तारीख बोलना है उन्नीस, उन्नीस सौ बिरानवे, उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था यह सम्मेलन।
कितने देश के लोग गए थे? लगभग 100 देश से भी अधिक राष्ट्र अध्यक्ष। ब्राजील के शहर रियो डी जेनेरो में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन, ये पहला था। तो आपसे परीक्षा में पूछेगा कि प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था, तो उसका भी जवाब रियो डी जेनेरो होगा। और कब हुआ था? उन्नीस सौ बिरानवे। सम्मेलन का आयोजन विश्व स्तर पर उभरते पर्यावरण संरक्षण यानी पूरी दुनिया को बचाने के लिए, सामाजिक आर्थिक विकास की समस्या का हल ढूंढने के लिए, जिसमें कुछ लोगों के पास संसाधन आया है और कुछ लोगों के पास नहीं आया है, तो इसका क्या हल होगा, इसी को ढूंढने के लिए सम्मेलन का आयोजन किया गया था। अब यहाँ पर देखिए, इसमें जितने भी नेता एकत्रित हुए थे सभी नेताओं ने भूमंडलीय जलवायु परिवर्तन यानी पूरी दुनिया का जो जलवायु बदल रहा है, पूरी दुनिया में जो गर्मी बढ़ रही है, पूरी दुनिया का जो तापमान बढ़ रहा है, पूरी दुनिया में जो बर्फ पिघल रहे हैं, जो प्रदूषण फैल रहा है, ये जो जैविक विविधता पर असर पड़ रहा है, उस पर एक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए और इन्होंने बोला कि आने वाले जो इक्कीसवीं सदी है, याद रखिएगा इक्कीसवीं शताब्दी में हम दुनिया में जो है क्या करेंगे, भूमंडलीय वन सिद्धांत का पालन करेंगे, यानी पूरी दुनिया में जंगल लगाएंगे, पूरी दुनिया में जल को बचाएंगे, न केवल जल को बल्कि सभी संसाधनों का, सभी संसाधनों को बचाएंगे। अब ये इक्कीसवीं शताब्दी है क्या, पहले इसे समझिए। अगर आपको थोड़ा सा भी तारीख का ज्ञान है तो अभी चल रहा है 2023 और 2023 को हम यहाँ पर 20 लिखा है तो हम इसे कहते हैं इक्कीसवीं शताब्दी, इक्कीसवीं शताब्दी, क्योंकि ये 20 खत्म हो चुका है और 21वां चल रहा है। 20 खत्म होके 21वां चल रहा है। जैसे कि अगर आप क्रिकेट देखते हैं तो सातवां ओवर खत्म होकर के जब आठवां चलता है तो सात दशमलव एक, सात दशमलव दो यानी कि इस तरह करके लिखता है। तो हम ये नहीं बोलते हैं कि सातवां ओवर चल रहा है, हम ये बोलते हैं कि आठवां ओवर चल रहा है, क्योंकि सातवां तो खत्म हो गया ना, आठवां चल रहा है। तो सात के बाद पहला बॉल जा चुका है, फिर सात के बाद दूसरा गेंद, फिर सात के बाद तीसरा गेंद, तो इस प्रकार से ये आठवां ओवर चल रहा है। उसी प्रकार से ये बीसवीं शताब्दी नहीं बल्कि ये क्या इक्कीसवीं शताब्दी चल रहा है। और उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था, तो उन्नीस सौ बिरानवे कौन सी शताब्दी था? ये बीसवीं शताब्दी था। और बीसवीं शताब्दी खत्म होने में महज कितना साल था? आठ साल था, क्योंकि उन्नीस सौ बिरानवे के बाद आठ साल के बाद सीधा कौन सा साल आ जाता? दो हज़ार साल आ जाता। इसीलिए बोला कि अब चूंकि बीसवीं शताब्दी खत्म होने वाला है तो हम एक काम करते हैं, इक्कीसवीं शताब्दी से शुरू करते हैं और हम आने वाले समय में संसाधनों को क्या करेंगे, बचाएंगे, विवेकपूर्ण प्रयोग करेंगे। और इसीलिए इस पूरे जो, जो एजेंडा है इसे नाम दिया गया एजेंडा इक्कीस। अब परीक्षा में प्रश्न आएगा एजेंडा इक्कीस क्या है, तो हम लोग लिखेंगे कि उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के शहर, नाम क्या था, रियो डी जेनेरो में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण और विकास सम्मेलन के तत्वाधान में राष्ट्र अध्यक्षों ने एजेंडा इक्कीस को क्या किया था, पारित किया था। अब एजेंडा इक्कीस का उद्देश्य आप लोग आप लोग से परीक्षा में पूछेगा तो लिखेंगे जिसका उद्देश्य समान हितों पारस्परिक आवश्यकताओं एवं सम्मिलित जिम्मेदारियों के अनुसार विश्व सहयोग द्वारा पर्यावरणीय क्षति, गरीबी और रोगों से निपटाना है। यानी समान हित, यानी ऐसा नहीं कि हम ही सिर्फ करेंगे, मिल के करेंगे। पारस्परिक आवश्यकता मतलब ये समझना है कि ये अगर हमारी आवश्यकता है तो आपकी भी आवश्यकता है, आपका भी जरूरी है, आपका भी फर्ज है कि दुनिया को बचाइए। और ये पूरी तरह से जिम्मेदारी क्या होगा, सम्मिलित जिम्मेदारी होगा, अकेले किसी के सिर पर नहीं दिया जाएगा कि आपने ज़्यादा फैक्ट्री लगाया तो आप पूरी दुनिया को बचाइए, हमारा कोई लेना देना नहीं है, वैसा कोई नहीं बोलेगा। हम सभी मिल के दुनिया को क्या करेंगे, बचाएंगे। और पूरी दुनिया में जो पर्यावरण को क्षति पहुंच रहा है उसको रोकेंगे, पूरी दुनिया में जो गरीबी आ रहा है उसे हम रोकेंगे, और जितने भी नए नए बीमारियां आएगा उन सबको भी रोकेंगे। और इस तरह से इन सब का निपटारा किया जाएगा, जिसका नाम क्या रखा गया, एजेंडा 21। अब एजेंडा 21 का एक और मुख्य उद्देश्य था, तो आपसे परीक्षा में पूछेगा मुख्य उद्देश्य क्या था, तो आपको लिखना है कि प्रत्येक स्थानीय निकाय को अपना स्थानीय एजेंडा 21 तैयार करना है। यानी एजेंडा 21 ये तो पूरी दुनिया के लिए है, और अब आप अपना देश जाइएगा, ये जितने भी 100 लोग थे यहाँ पर, मान लेते हैं कि ये व्यक्ति है और ये अपना देश तो जाएंगे ना, तो जब ये अपना देश जाएंगे तो वहां पर ये फिर से एजेंडा 21 बनाएंगे और उस एजेंडा 21 के तहत ये बोलेंगे कि हम अपना देश में अगला 21वीं सदी में ये ये पूरा करेंगे। इसे बोलते हैं मुख्य उद्देश्य। ओके, तो एजेंडा 21 तो एक तो पूरा दुनिया के लिए है और एक आप अपना देश के लिए खुद बनाइएगा। जैसे भारत के प्रधानमंत्री जब वापस आए तो उन्होंने फिर से अपने देश के लिए एक एजेंडा 21 बनाया और बोला कि इस एजेंडा 21 के तहत हम 21वीं शताब्दी में जो है पर्यावरण के क्षति को कम करेंगे। अब यहाँ सुनिए कि इस एजेंडा 21 ये जो पूरा दुनिया वाला था उसमें क्या-क्या चीज़ बोला गया था और इसके तहत हम अपने देश में क्या-क्या चीज़ कर रहे हैं। सबसे पहला पॉइंट कि हम वायु प्रदूषण को कम करेंगे, वायु प्रदूषण जितना ज़्यादा ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा कम करेंगे। योजना और क्षेत्र का संगठन करेंगे, सबसे पहले संगठन बनाएंगे, उसके बाद कोई कार्य करेंगे और उसमें देखेंगे कि किसी से पर्यावरण क्षति तो नहीं पहुंच रहा है। वनों की कटाई को कम करना है, यानी जंगलों को हम नहीं काटेंगे अब, और मरुस्थलीकरण और सूखे के खिलाफ लड़ाई करेंगे, यानी जो जमीन खराब हो रहा है, जो मरुस्थल बन रहा है वहां पर पेड़ लगाएंगे, और जो सूखा पड़ रहा है वहां पर कारण पता करेंगे और फिर वहां पर भी जल को पहुंचाएंगे। सुधार और ग्रामीण क्षेत्रों में सतत विकास की शुरुआत करेंगे। ये सुधार सिर्फ और सिर्फ शहरों में लागू होता था, लेकिन अब इसे ग्रामीण क्षेत्रों में भी लागू किया जाएगा और उनका भी सतत विकास किया जाएगा। पारिस्थितिकी और कम प्रभाव वाले कृषि को बढ़ावा देंगे, यानी कि वैसा कृषि को करेंगे जिससे जमीन खराब नहीं हो और ग्रामीण परिवेश में भी सतत विकास लाएंगे। यानी ये सारा जितना भी चीज़ करेंगे उसको गांव में भी लेके जाएंगे। जैव विविधता का संरक्षण करेंगे। जैव विविधता का संरक्षण का मतलब होता है जो जानवर है, जो जंगल है, जो पेड़ पौधे हैं, उसके अलग अलग प्रकार होते हैं, सब प्रकार के पेड़ पौधों और प्रत्येक प्रकार के जानवरों की रक्षा करेंगे। ऐसा नहीं कि सिर्फ शेर बचाएंगे और हिरन मार देंगे, वैसा नहीं, प्रत्येक को बचाना है, छोटा से छोटा कीड़ा मकोड़ा से लेकर के बड़े बड़े जानवर जिराफ तक को बचाएंगे। इसी को कहते हैं जैव विविधता का संरक्षण।
महासागर और समुद्र जानते हैं, इसके इसमें प्रदूषण को कमी करेंगे। आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया में जितना प्लास्टिक कचरा है उससे कहीं ज़्यादा प्लास्टिक कचरा आज समुद्र में पहुंच रहा है, तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण जो है कमी है। जितने भी समुद्र के तट है उसे पूरी तरह से गंदा कर दिया गया है, तो इन तटों को सुरक्षा देंगे। ताज़े जल संसाधनों की आपूर्ति में गुणवत्ता में सुधार करेंगे, यानी कि ताज़ा जल सब तक पहुंच सके। कई लोग ऐसे हैं जो गाड़ी धो रहे हैं लेकिन कई लोग को पानी नहीं मिल रहा है, तो इसका सुविधा करेंगे ताकि सभी लोगों को ताज़े जल मिल सके। जहरीले रसायनों के तर्कसंगत प्रबंधन और उसे प्रदूषण में कमी करेंगे। जहरीले रसायन जो फैक्ट्री से निकलता है उसे सीधे पानी में नहीं बहाएंगे ताकि प्रदूषण में कमी हो। खतरनाक और रेडियोधर्मी कचरे प्रबंधन में सुधार करेंगे। जो खतरनाक कचरा होता है और कई तरह के ऐसे कचरे होते हैं जो रेडियोधर्मी होता है, उसको हम लोग क्या करेंगे, कम से कम करेंगे या फिर उसके कचरे का सुधार करेंगे। रेडियोधर्मी कहाँ से निकलता है? न्यूक्लियर पावर प्लांट से निकलता है रेडियोधर्मी कचरा। सबसे जो बहुत, बहुत ही महत्वपूर्ण है वह है ठोस कचरा। तो जो शहर से ठोस कचरा निकलता है उसका एक प्रबंधन के लिए प्रणाली का जो है विकास करेंगे ताकि ठोस कचरा का सही से निपटारा किया जा सके। तो मैंने आपके लिए वो जितना ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हो सके वो मैंने यहाँ पर लिखा ताकि आपको एजेंडा 21 समझ में आ सके कि एजेंडा 21 में क्या-क्या चीज़ें करना है। अब एजेंडा 21 में 21 बातें नहीं है, उसमें मुख्य रूप से 7 बातें ही हैं, लेकिन 21वीं शताब्दी में करना था इसीलिए हम एजेंडा 21 कहते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये पूरा टॉपिक बेहतर समझ में आया होगा और इसी के साथ ये पार्ट यहाँ पर ख़त्म होता है। और अब आप सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को ताकि आप पार्ट 4 भी देख सके ऐसे मज़ेदार वे में। अगर आपको पूरा वीडियो बेहतर समझ में आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें और क्वेश्चन आंसर के लिए, ठीक है ना, क्वेश्चन आंसर के लिए मेरा चैनल ABHIclasses डाउट सब्सक्राइब कीजिए और ऑब्जेक्टिव के लिए ABHIclasses objectives सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी चीज़ें आपको स्क्रीन पे दिख रही है उसे आप लिखते चलिए एक नोट्स के तरह। मेरे पास कोई ऐसा साधन नहीं है जिससे मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कर सकूं। आने वाले समय में अगर होगा तो देखा जाएगा। तो फिलहाल आप तैयारी कीजिए, लिखते चलिए, क्वेश्चन आंसर ABHIclasses डाउट्स में आएगा, वहाँ से लिखते चलिएगा। Thank you और पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।